Hello everyone, welcome to OnNet Jharkhand YouTube channel. Friends, यह जॉब अपडेट निकल कर आई है पश्चिमी सिंहभूम चाईबासा डिस्ट्रिक्ट के लिए। यहाँ पे जो पोस्ट है कनीय अभियंता यानी junior engineer और लेखा लिपिक सह computer operator पोस्ट के लिए वैकेंसीज जारी की गई है। तो हम लोग यहाँ पे इस विज्ञापन को पूरी डिटेल्स में देखने वाले हैं कि यहाँ पे कौन-कौन सी पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज जारी की गई है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, एज लिमिट क्या निर्धारित की गई है, आप आवेदन कैसे कर सकते हैं और यहाँ पे आपको सैलरी कितनी दी जाएगी। ठीक है, तो इन सारे पॉइंट्स को हम लोग यहाँ पे पूरी डिटेल्स में देखने वाले हैं। चलिए हम लोग यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर बढ़ते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पाएंगे, ग्रामीण विकास विभाग panchayati raj अंतर्गत यहाँ पे झारखंड में नियुक्ति की जा रही है और यहाँ पे जो पोस्ट है कनीय अभियंता तथा लेखा लिपिक सह computer operator पोस्ट के लिए vacancy जारी की गई है। कनीय अभियंता के लिए यहाँ पे टोटल 36 vacancy जारी की गई है तथा लेखा लिपिक सह computer operator पोस्ट के लिए टोटल 43 यानी 43 पद यहाँ पे स्वीकृत किया गया है। आगे हम लोग देखते हैं कि प्रत्येक पंचायत पर यानी चाईबासा जिले के प्रत्येक 5 पंचायत पर एक लेखा लिपिक सह computer operator को नियुक्त किया जाएगा और इसके साथ ही 2 कनीय अभियंता को प्रत्येक प्रखंड के लिए यहाँ पे नियुक्त किया जाना है और इसकी जो है वेतन दिया जाएगा 15वें वित्त आयोग अंतर्गत। चलिए आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि प्रत्येक पद के लिए यहाँ पे कितनी vacancy जारी की गई है अलग-अलग कैटेगरी के लिए। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखते हैं कनीय अभियंता पोस्ट के लिए यहाँ पे टोटल vacancy जारी की गई है 36 यानी 36 पद यहाँ पे स्वीकृत किया गया है। अनारक्षित यानी जनरल कैटेगरी के लिए 18 सीट यहाँ पे रिजर्व रखा गया है। अनुसूचित जनजाति के लिए 17 पद और अनुसूचित जाति के लिए एक यहाँ पे सीट रिजर्व रखा गया है। इसके साथ ही लेखा लिपिक सह computer operator पोस्ट के लिए टोटल वैकेंसीज है 43। ठीक है, अनारक्षित यानी जनरल कैटेगरी के लिए 22 सीट यहाँ पे रिजर्व रखा गया है, 20 सीट अनुसूचित जनजाति के लिए और अनुसूचित जाति के लिए एक सीट यहाँ पे रिजर्व रखा गया है। इसके साथ ही कनीय अभियंता पोस्ट के लिए आपको जो सैलरी दिया जाएगा सत्रह हजार रुपये पर मंथ दिया जाना है। लेखा लिपिक सह computer operator पोस्ट के लिए दस हजार रुपये सैलरी निर्धारित की गई है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दी गई है कि कुल रिक्ति का पाँच प्रतिशत महिला एवं क्षैतिज रूप से अंधापन अथवा कम दृष्टि एवं बहरापन एवं श्रवण निःशक्तता के लिए चार प्रतिशत आरक्षित होगा। ये जो टोटल सीट है इसका आरक्षण यहाँ पे दिया जाना है। चलिए आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि आपको आवेदन की जो अंतिम तिथि दी गई है 23 मार्च 2021 है। ठीक है, 17 मार्च से 23 मार्च 2021 तक आप आवेदन कर सकते हैं। ऑफलाइन आवेदन है तो आप आवेदन कैसे कर पाएंगे आगे हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि कनीय अभियंता के लिए शैक्षणिक योग्यता यहाँ पे क्या मांगी गई है। तो शैक्षणिक योग्यता यानी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है कनीय अभियंता पोस्ट के लिए। यहाँ पे मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से नियमित पाठ्यक्रम में 60% अंकों के साथ सिविल अभियंत्रण में डिप्लोमा होना आवश्यक, यानी डिप्लोमा मांगा गया है सिविल ब्रांच से, जो कि यहाँ पे मार्क्स मेंशन किया गया है 60% या इससे अधिक होना चाहिए।
अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम अंक 50% होगा। ठीक है, जनरल कैटेगरी के लिए 60% और अनुसूचित जाति तथा जनजाति के लिए 50% मार्क्स होना आवश्यक है डिप्लोमा में सिविल ब्रांच से। चलिए आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि उम्र सीमा क्या निर्धारित की गई है। तो उम्र सीमा जो है 40 वर्ष मैक्सिमम एज लिमिट है और इसकी गणना जो है 1 जनवरी 2021 से की जाएगी, यानी एज का जो कट ऑफ होगा 1 जनवरी 2021 यहाँ पे निर्धारित किया गया है। और इसके अलावा यहाँ पे बताया गया है कि 14वें वित्त आयोग से संबंधित कार्यों का जिस, जिस कैंडिडेट के पास अनुभव हो उन्हें अधिकतम 3 वर्ष का छूट भी प्रदान किया जाएगा। चलिए अगली पोस्ट है लेखा लिपिक से computer operator पोस्ट के लिए यहाँ पे जो शैक्षणिक योग्यता यानी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है, अनिवार्य योग्यता के रूप में मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से न्यूनतम 50% अंकों के साथ बीकॉम, बीएससी या बीए में उत्तीर्ण होना आवश्यक है। अगर आपके पास बीकॉम, बीएससी या बीए की डिग्री है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। न्यूनतम आपका यहाँ पे मार्क्स होना चाहिए 50% अंकों के साथ उत्तीर्ण होना आवश्यक है। इसके अलावा यहाँ पे मेंशन किया गया है कि संबंधित क्षेत्र में उच्चतर योग्यता एवं अनुभव को प्राथमिकता दी जाएगी, यानी आपको प्रायोरिटी दिया जाएगा अगर आपके पास एक्सपीरियंस हो तो। उम्र सीमा यहाँ पे निर्धारित की गई है, एज लिमिट जो मैक्सिमम एज लिमिट होगा 40 वर्ष होगा और उम्र की गणना 1 जनवरी 2021 के आधार पर की जाएगी। एज का कट ऑफ डेट यहाँ पे 1 जनवरी 2021 निर्धारित किया गया है। चलिए आगे देखते हैं मूल्यांकन किस बेसिस पे किया जाएगा, यानी आपका जो मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा आपके शैक्षणिक योग्यता, वांछित योग्यता और अनुभव तथा विषय ज्ञान के आधार पर ही आपकी मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। ठीक है, आपके यहाँ पे सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि आपको यहाँ पे कोई भी एग्जाम नहीं होगा, बल्कि यहाँ पे एक छोटा सा टेस्ट होगा विषय ज्ञान से संबंधित। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपकी शैक्षणिक योग्यता यानी आपकी जो डिग्री है, आपकी जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है उसके लिए आपको 50 मार्क्स यहाँ पे दिया जाएगा। वांछित योग्यता के लिए 10 मार्क्स, अनुभव यानी एक्सपीरियंस के लिए 30 मार्क्स और विषय ज्ञान के लिए 10 मार्क्स आपको दिया जाएगा। इस प्रकार से टोटल आपको जो मार्क्स यहाँ पे दिया जाएगा 100 मार्क्स का ये जो है मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। ठीक है, विषय ज्ञान संबंधी जांच परीक्षा में उत्तीर्णता का स्तर 40% रहेगा, यानी 10 में से 4 अंक लाना आपको अनिवार्य होगा। इसके अलावा यहाँ पे बताया गया है कि चयन की पात्रता यानी सिलेक्शन के लिए कुल निर्धारित 100 अंकों में से सामान्य श्रेणी के उम्मीदवारों को 50 मार्क्स लाना अनिवार्य होगा, जबकि अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों को 40 अंक लाना अनिवार्य होगा। इससे कम लाने पर नियुक्ति नहीं की जाएगी। इसी प्रकार से लेखा लिपिक से computer operator पोस्ट के लिए भी यहाँ पे सेम मूल्यांकन किया गया है। आगे हम लोग देखते हैं कि चयन की प्रक्रिया क्या होगी। तो चयन की भी जो प्रक्रिया यहाँ पे दी गई है कनीय अभियंता पोस्ट के लिए चयन शैक्षणिक योग्यता, वांछनीय योग्यता, अनुभव, विषय के ज्ञान संबंधी जांच परीक्षा के अंकों के कुल प्राप्त अंकों के आधार पर होगा।
और जो यहाँ पे मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा, ठीक है, उसमें जांच परीक्षा में सम्मिलित होना अनिवार्य है। ठीक है, तो जांच परीक्षा में आपसे विषय ज्ञान से संबंधित यहाँ पे एक टेस्ट लिया जाएगा। अगली पोस्ट है लेखा लिपिक से computer operator पोस्ट के लिए। यहाँ पे जो चयन की प्रक्रिया होने वाली है, शैक्षणिक योग्यता इसमें अनिवार्य तथा वांछनीय योग्यता, अनुभव एवं कंप्यूटर जांच के अंकों के कुल प्राप्तांकों के आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। और मेरिट लिस्ट में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को कंप्यूटर ज्ञान हेतु जांच परीक्षा में सम्मिलित होना अनिवार्य, यानी आपकी कंप्यूटर टेस्ट होगी, उसमें आपको कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके अलावा आगे देखते हैं कि आवेदन आप कैसे समर्पित कर सकते हैं। ठीक है, तो आवेदन की जो प्रक्रिया होने वाली है, सबसे पहले तो आपको आवेदन की जो है प्रपत्र डाउनलोड करनी होगी। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप डायरेक्टली फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे आपको बताया गया है कि अलग-अलग पदों के लिए आपको अलग-अलग आवेदन देना होगा तथा शुल्क भी आपको सेपरेटली सबमिट करना होगा। अगर आप एक से अधिक पदों के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको अलग-अलग आवेदन करना होगा और उसका शुल्क भी आपको अलग-अलग से सबमिट करना होगा। चलिए आगे यहाँ पे देखते हैं कि आपको शुल्क कितना पे करना है। तो कन्या अभियंता पोस्ट के लिए जनरल कैटेगरी के लिए पाँच सौ रुपये और कन्या अभियंता पोस्ट के लिए ही तीन सौ रुपये जो है अनुसूचित जाति, जनजाति तथा महिला वर्ग के लिए यहाँ पे शुल्क निर्धारित किया गया है। सेम शुल्क यहाँ पे लेखा लिपिक से computer operator पोस्ट के लिए भी आवेदन शुल्क निर्धारित किया गया है। आवेदन शुल्क की राशि जो है आपको बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से सबमिट करना होगा। बैंक ड्राफ्ट आपको किस नाम से बनाना है, तो यहाँ पे नाम दिया गया है जिला पंचायत राज पदाधिकारी पश्चिमी सिंहभूम चाईबासा शाखा एसबीआई चाईबासा के नाम से आपको बैंक ड्राफ्ट सबमिट करना होगा। ठीक है, बैंक ड्राफ्ट का पीठ पर बाईं तरफ अपना नाम, संक्षिप्त पता एवं आवेदित पद का नाम अवश्य लिखें। ठीक है, बैंक ड्राफ्ट का जो पीछे की साइड होगी उसके बाईं तरफ में आपको अपना नाम, संक्षिप्त एड्रेस और इसके अलावा जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसका नाम लिखना आवश्यक होगा। और बैंक ड्राफ्ट की ओरिजिनल कॉपी आपको आवेदन के साथ संलग्न करना आवश्यक होगा। इसके बाद आप आवेदन को स्पीड पोस्ट के माध्यम से सेंड करेंगे। ठीक है, आवेदन आपको किस एड्रेस पे सेंड करना है, तो यहाँ पे एड्रेस दिया गया है जिला पंचायत राज पदाधिकारी पश्चिमी सिंहभूम चाईबासा। ठीक है, इस एड्रेस पे आपको स्पीड पोस्ट करना है अपना आवेदन। और इसके अलावा यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ मेंशन की गई है कि आप आवेदन को जो है ईमेल भी कर सकते हैं, लेकिन ईमेल करने के बाद आपको हार्ड कॉपी जो है स्पीड पोस्ट के माध्यम से सेंड करना आवश्यक होगा। ठीक है, भेजना भी आवश्यक होगा, जो कि यहाँ पे पत्राचार का पता दिया गया है जिला पंचायत राज पदाधिकारी पश्चिमी सिंहभूम चाईबासा, इस एड्रेस पे आपको सेंड करना आवश्यक होगा। और यहाँ पे ईमेल आईडी भी दी गई है, तो इस ईमेल आईडी पे आप आवेदन सेंड कर सकते हैं। और इस पते पर स्पीड पोस्ट करने से पहले आपको लिफाफे पर जो है निश्चित रूप से आवेदित पद का नाम, यानी किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, विज्ञापन संख्या मोटे अक्षर में लिखना आवश्यक होगा। विज्ञापन संख्या क्या है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं विज्ञापन संख्या दी गई है जीरो एक स्लैश दो हज़ार इक्कीस, तो ये आपको दर्ज करना आवश्यक होगा।
आगे जो यहाँ पे दी गई है, आवेदन पत्र के साथ एक स्वपता यानी पत्राचार का पता लिखा लिफाफा निर्धारित मूल्य का डाक टिकट के साथ संलग्न करना आवश्यक है। यानी डाक टिकट के साथ जो है आपका एड्रेस भी उसमें मेंशन करना आवश्यक होगा। अधूरा आवेदन या आवेदन शुल्क रहित या आवेदन पत्र या वांछित प्रमाण पत्रों की स्व अभिप्रमाणित प्रति संलग्न नहीं रहने पर निर्धारित तिथि के बाद प्राप्त आवेदन पत्र को अस्वीकृत कर दिया जाएगा। तो मेक श्योर कि आप आवेदन को जो है कंप्लीट करें। तो फ्रेंड्स आई होप कि यहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट हो इस रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए, अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारा लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching.